नमस्ते, प्रणाम। मैं meenaxi jain स्वागत करती हूँ आपका चैनल meenaxi jain पर। ये वीडियो है चित्र पहचानें identify the picture series का पार्ट सिक्स, जिसमें तस्वीर पर आधारित पिक्चर बेस्ड क्वेश्चंस शामिल होंगे। वीडियो की शुरुआत से पहले जीवन से जुड़ी ये एक बात, आपके दुख आपको आपकी सफलता प्राप्त करने के लिए मेहनत करने की प्रेरणा देते हैं, तो समझ लीजिए दुख अच्छे हैं। तो बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। तो फर्स्ट क्वेश्चन इस तस्वीर से संबंधित है जो आपको स्क्रीन पर दिख रही है। ये भारत के किस राज्य का लोगो या प्रतीक चिन्ह है, यानी दिस इज द एम्बलम और लोगो ऑफ विच इंडियन स्टेट। और ऑप्शन है उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, अरुणाचल प्रदेश। तो ये तस्वीर में जैसा हम देख पा रहे हैं, एक वृक्ष और प्रार्थना की दो मालाएं हैं और साथ ही पास में दो स्वस्तिक हैं। ये वृक्ष बोधि वृक्ष है, बोधि ट्री, और ये स्टेट एम्बलम है बिहार राज्य का। तो right answer option C Bihar. इस बिहार राज्य के राज चिन्ह में दो स्वस्तिकों से घिरे बोधि वृक्ष को प्रार्थना की दो मालाओं से दर्शाया गया है और इस बोधि वृक्ष का आधार एक ईंट है जिस पर उर्दू में बिहार खुदा हुआ है। इस भाषा में तो उर्दू भाषा में, ये भी याद रखिए, ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि बिहार के एम्बलम में किस भाषा में बिहार लिखा गया है, तो उर्दू भाषा में। इस एम्बलम के बोधि वृक्ष में 18 पत्तियां हैं, 18 लीव्स। अब हम इन बाकी के ऑप्शंस में आए राज्यों के स्टेट एम्बलम भी देख लेते हैं। तो ये है उत्तराखंड राज्य का प्रतीक चिन्ह, इंग्लिश में एम्बलम ऑफ उत्तराखंड, जो डायमंड शेप में व्हाइट बैकग्राउंड पर यानी श्वेत पृष्ठभूमि पर ब्लू बॉर्डर के साथ है, जिसमें चार नीली जलधाराएं हैं और ऊपर में ये रेड बैकग्राउंड पर भारत का राष्ट्रीय चिन्ह है। ये रेड कलर लाल रंग उत्तराखंड राज्य आंदोलन के दौरान शहीद हुए आंदोलनकारियों के रक्त का प्रतीक है। व्हाइट कलर उत्तराखंड वासियों के पीसफुल नेचर को रिप्रेजेंट करता है और ब्लू कलर राज्य की पवित्र नदियों के शुद्ध जल का प्रतीक है तथा ये नीली जलधाराएं गंगा को दर्शाती हैं। अब उत्तर प्रदेश राज्य का राज्य चिन्ह या प्रतीक चिन्ह एम्बलम ये है, जिसमें एक सर्कल में ये ऊपर धनुष बाण है, बीच में बहती हुई गंगा यमुना नदियां और दाएं और बाएं दो मछलियां दर्शाई हैं। और ये अरुणाचल प्रदेश का एम्बलम प्रतीक चिन्ह या राज्य चिन्ह है, जिसमें आप उगता हुआ सूरज देख पा रहे हैं, जो मिथुन बाइसन के सिर के ऊपर कोमड़ी और दफावम की दो चोटियों के बीच उगता हुआ सूर्य दर्शाया गया है। टॉप में भारत का एम्बलम है और दोनों तरफ हॉर्नबिल पक्षी द्वारा समर्थित है। ये गयाल, जिसे मिथुन भी कहते हैं, जिसके सिर से सूर्य उगता दर्शाया है। ये गयाल या मिथुन अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड के राज्य पशु हैं। और जो दाएं बाएं दोनों तरफ हॉर्नबिल पक्षी है, ये ग्रेट हॉर्नबिल अरुणाचल प्रदेश और केरल राज्य के राज्य पक्षी हैं। अरुणाचल प्रदेश और केरल के राज्य पक्षी ग्रेट हॉर्नबिल और केंद्र शासित प्रदेश चंडीगढ़ का राज्य पक्षी Indian grey hornbill, Indian grey hornbill. और जो अरुणाचल प्रदेश व नागालैंड का स्टेट एनिमल मिथुन या गयाल है, वह नागालैंड के स्टेट एम्बलम में भी दर्शाया गया है। स्क्रीन पर आपको नागालैंड का एम्बलम दिख रहा होगा, जिसमें हरे पहाड़ी परिदृश्य पर स्टेट एनिमल मिथुन या गयाल को स्टैंडिंग दर्शाया गया है और सर्कुलर पट्टी में आदर्श वाक्य यूनिटी यानी एकता एंड गवर्नमेंट ऑफ नागालैंड लिखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इस अभिनेता या राजनेता ने किस टीवी सीरीज में अपने देश के राष्ट्रपति का किरदार निभाया है? In which TV series has this actor और politician played the character of the president of his country? और ऑप्शंस हैं रेजेवेंस्की बनाम Napoleon, servant of the people यानी हिंदी में जनता का सेवक, पेडिंगटन और स्वाति। तो ये तस्वीर 2019 से या जब मैं ये वीडियो बना रही हूँ यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की की है। इनका जन्म क्रीवी रिह यूक्रेन में हुआ। फरवरी 2022 में रूस ने यूक्रेन पर आक्रमण कर दिया और यूक्रेन और रूस में युद्ध छिड़ गया। तो 2022 यूक्रेन रूस युद्ध के समय यूक्रेन के राष्ट्रपति तो वोलोदिमीर जेलेंस्की और रूस के राष्ट्रपति रूस यूक्रेन के युद्ध के समय व्लादिमीर पुतिन। और 2019 में वोलोदिमीर जेलेंस्की जो यूक्रेन के राष्ट्रपति बने, राजनीति में आने से पहले एक सफल कॉमेडियन और एक्टर थे। इन्होंने अभिनय करियर की शुरुआत से पहले कानून की, लॉ की पढ़ाई भी की, एलएलबी की डिग्री भी प्राप्त की और इनकी प्रोडक्शन कंपनी का नाम क्वार्टल 95 स्टूडियो, क्वार्टल 95 स्टूडियो। यूक्रेन के राष्ट्रपति निवास का नाम मैरिंस्की पैलेस, मैरिंस्की पैलेस यूक्रेन के राष्ट्रपति निवास का नाम। और इन्होंने servant of the people TV series जो 2015 से 2019 के बीच प्रसारित हुई में एक इतिहास के शिक्षक का किरदार निभाते हुए यूक्रेन के राष्ट्रपति बनते हैं। बाद में इसी नाम सर्वेंट ऑफ द पीपल नाम से पॉलिटिकल पार्टी बनाई गई इस प्रोडक्शन कंपनी क्वार्टल 95 के एम्प्लॉयज द्वारा। और फिर 2019 में तत्कालीन यूक्रेन के राष्ट्रपति पेट्रो पोरोशेंको को राष्ट्रपति चुनाव में हराकर जबरदस्त जीत दर्ज की और यूक्रेन के छठे राष्ट्रपति बने ये वोलोदिमीर जेलेंस्की। तो यहाँ पर राइट आंसर होगा servant of the people. Servants of the people में वोलोदिमीर जेलेंस्की ने यूक्रेन के राष्ट्रपति का किरदार निभाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा इस भारतीय राज्य का उपनाम नहीं है? Which one of the following is not the nickname of this Indian state? और ऑप्शंस हैं गॉड्स ओन कंट्री, भगवान का अपना देश, the jewel of India, Bharat का गहना, लैंड ऑफ कोकोनट, नारियल की भूमि, स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया, भारत का मसाला उद्यान या भारत का मसालों का बगीचा। तो ये मैप भारतीय राज्य केरल का है और गॉड्स ओन कंट्री यानी ईश्वर या भगवान का अपना देश केरल टूरिज्म की टैगलाइन भी है। और ये केरल पर्यटन का ऑफिशियल लोगो है जिसमें आप ये देख सकते हैं नीचे की तरफ गॉड्स ओन कंट्री लिखा हुआ है। ये टैगलाइन 1989 में केरल सरकार के पर्यटन विभाग के अनुरोध पर एक विज्ञापन एजेंसी के क्रिएटिव डायरेक्टर वॉल्टर मेंडेस द्वारा ईजाद किया गया है, वॉल्टर मेंडेस द्वारा गढ़ा गया है। तो ये निकनेम है केरल का। और इसी केरल टूरिज्म के लोगों में एक नारियल का पेड़ भी आप देख पा रहे हैं जो केरल का स्टेट ट्री, राजकीय वृक्ष है। ये कोकोनट ट्री या नारियल का पेड़ केरल के अलावा एक और भारतीय राज्य का राजकीय वृक्ष है और वो राज्य है गोवा। यानी केरल और गोवा दोनों राज्यों का राजकीय वृक्ष तो नारियल का पेड़। और केरल को लैंड ऑफ कोकोनट भी कहा जाता है और भारत मसालों के लिए विश्व प्रसिद्ध रहा है। केरल को भारत का मसाला उद्यान, स्पाइस गार्डन ऑफ इंडिया कहा जाता है। पहले यूरोपीय जो समुद्र के रास्ते भारत पहुंचे, पुर्तगाल के वास्को डी गामा 20 मई चौदह सौ अट्ठानवे को इसी केरल के कैलिकट, जिसे आज कोझिकोड जाना जाता है, के तट पर पहुंचे थे और मसालों के व्यापार से अपने देश पुर्तगाल की अर्थव्यवस्था को बढ़ावा दिया था। तो ये तीनों निकनेम केरल के हैं। द ज्वेल ऑफ इंडिया या भारत का गहना उस भारतीय राज्य को जाना जाता है जिसके नाम में ही गहनों में जड़े जाने वाला रत्न यानी मणि है, मणिपुर। मणिपुर को the jewel land of India जाना जाता है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी होगा, the jewel land of India, Bharat का गहना। केरल राज्य का निकनेम नहीं है। वैसे केरल को दक्षिण भारत का गहना, the jewel of South India जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यह भारतीय मूल के अमेरिकी व्यापार कार्यकारी 2020 में किस अमेरिकी बहुराष्ट्रीय प्रौद्योगिकी कंपनी के सीईओ बने? This Indian origin American business executive became the CEO of which American multinational technology company in 2020। और ऑप्शंस हैं A Adobe, B IBM, C Microsoft, D Google. तो ये तस्वीर भारतीय मूल के अमेरिकी व्यापार कार्यकारी अरविंद कृष्ण की है, जो अमेरिकी मल्टीनेशनल टेक्नोलॉजी कंपनी आईबीएम में सीईओ बने 2020 में। तो right answer option B IBM. IBM यानी इंटरनेशनल बिजनेस मशीन। और ये अरविंद कृष्ण का जन्म भारत के आंध्र प्रदेश राज्य के एक तेलुगु भाषी परिवार में हुआ और इन्होंने शुरुआती शिक्षा भारत में ही प्राप्त की और बीटेक इलेक्ट्रिकल्स की डिग्री भी भारत के आईआईटी कानपुर से प्राप्त की,
यानी आईआईटी कानपुर के पूर्व छात्र, अलमनाई ऑफ आईआईटी कानपुर।
और आगे की पढ़ाई के लिए यूएसए चले गए और इस इंटरनेशनल बिजनेस मशीन कॉरपोरेशन में 2020 में सीईओ बने अरविंद कृष्ण। और ये बाकी के ऑप्शंस में आए यूएस मल्टीनेशनल कंपनी के सीईओ इंडियन ओरिजिन ही है। तो इन सब के इंडियन ओरिजिन सीईओ हम देख लेते हैं। तो एडोबी के सीईओ बने 2007 से भारतीय मूल के अमेरिकी व्यवसाय कार्यकारी शांतनु नारायण, जिनका जन्म भी भारत के हैदराबाद में हुआ। और इस माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ 2014 से भारतीय अमेरिकी बिजनेस एग्जीक्यूटिव सत्य नडेला, जिनकी तस्वीर आप स्क्रीन पर देख भी पा रहे हैं। इनका जन्म भी भारत के हैदराबाद में हुआ। और इस माइक्रोसॉफ्ट के संस्थापक भी जान लेते हैं क्योंकि ये काफी चर्चित है। माइक्रोसॉफ्ट की स्थापना 1975 में Bill Gates and Paul Allen द्वारा की गई। सन 2000 तक माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ के पद पर भी इसके एक को फाउंडर बिल गेट्स ही रहे। उसके बाद 2000 में इस पद पर स्टीव बॉल्मर आए और 2014 से ये भारतीय मूल के सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ के पद पर हैं। और ये बिल गेट्स फोर्ब्स की दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों की वार्षिक सूची में टॉप पर रहे कई सालों तक, यानी Forbes richest person of the world रहे काफी वर्षों तक। और इसी बीच परोपकार की भावना से बिल ने अपनी पत्नी मेलिंडा के साथ मिलकर 2000 में Bill and Melinda Gates Foundation की स्थापना की। 2021 में हालांकि मेलिंडा और बिल गेट्स का तलाक हो गया, लेकिन वो इस संस्था के लिए साथ मिलकर काम करते रहेंगे, ये उन्होंने घोषणा की। और 2010 में बिल गेट्स और वॉरेन बफेट ने मिलकर द गिविंग प्लेज नामक एक अभियान की घोषणा की, जो अत्यधिक अमीर व्यक्तियों को परोपकारी कार्यों के लिए संपत्ति का अधिकांश हिस्सा दान करने के लिए प्रोत्साहित करने का एक अभियान है। बाद में 2018 में अमेजन के संस्थापक जेफ बेजोस ने फोर्ब्स की दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों की लिस्ट में बिल गेट्स को पीछे छोड़कर शीर्ष स्थान हासिल कर लिया। और ये हैं जेफ बेजोस 1994 में, जिन्होंने अमेज़न कंपनी की स्थापना की। लगातार चार वर्षों यानी 2018 से 2021 तक टॉप पर रहने के बाद इस वर्ष यानी 2022 में Forbes richest people of the world की एनुअल लिस्ट में टॉप पर आ गए ये एलॉन मस्क, जो हाल ही में यानी 2022 में ट्विटर के आधिकारिक तौर पर मालिक व सीईओ बने। इसके अलावा भी ये स्पेस एक्स, जो एरोस्पेस अंतरिक्ष परिवहन से संबंधित कंपनी है, तो स्पेस एक्स और टेस्ला जैसी कंपनी के मालिक व सीईओ हैं। स्पेस एक्स की स्थापना एलोन मस्क ने 2002 में की और American multinational tech company Google के सीईओ भी 2015 से सुंदर पिचाई हैं। सुंदर पिचाई या पिचाई सुंदरराजन का जन्म भारत के मदुरई तमिलनाडु में हुआ और ये आईआईटी खड़गपुर के अलमनाई पूर्व छात्र हैं, आईआईटी खड़गपुर के। इसी वीडियो में मैंने बताया आईबीएम के सीईओ अरविंद कृष्ण आईआईटी कानपुर के अलमनाई हैं। ये भी ध्यान रखें कि कौन महापुरुष किस आईआईटी के अलमनाई हैं, क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चन भी कई बार केबीसी में पूछ लिए जाते हैं। और ये सुंदर पिचाई 2019 में गूगल की पेरेंट कंपनी अल्फाबेट के भी सीईओ बने। तो सुंदर पिचाई सीईओ हैं गूगल और अल्फाबेट के और अलमनाई हैं आईआईटी खड़गपुर के। और गूगल की स्थापना लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने 1998 में की, उन्नीस सौ अठानवे में की। वह अल्फ़ाबेट की स्थापना 2015 में इन्हीं दोनों लैरी पेज और सर्गेई ब्रिन ने की। वीडियो को लंबा न करके यहीं समाप्त करते हैं। वीडियो का काम अगर पसंद आया हो तो एक लाइक तो कर दें, अपने सोशल ग्रुप्स में शेयर अवश्य करें ताकि मुझे भी अच्छे अच्छे वीडियोस बनाने का थोड़ा मोटिवेशन मिल सके। चैनल पर नए हैं या सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर साथ में जो घंटी है उसको दबाकर ऑल नोटिफिकेशन भी ऑन कर दें। Thank you so much and all the very best.